जब सिंदी देख रहे हैं सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अनुराधा शर्मा और आप देख रहे हैं आवाम की अवाज 2014 की एलेक्शन में जितने भी विपक्षी पार्टियां हैं वो एक जुट होकर खड़ी हो गई है और पियमोदी और बीजेपी सरकार को हराने का भर पूर्वक प्रियास कर रही है लेकिन ये प्रियास कितना सफल हो पाएगा विपक्षी गटबंधन इकठा हुआ है और ये चर इंडिया नाम रखकर कहीं न कहीं देश के नाम का अपमान क्या गया है एक राजजनीतिक पार्टी इंडिया नाम रखकर देश का अपमान कर रही है लेकिन ये कितना सही है क्या इससे देश का अपमान हो रहा है या फिर जिस तरीके से ये पार्टियां मिल जुल कर गटबं करेंगे और अवाम से जानेंगे कि उनकी इन मुद्दों पर क्या राय है तो चले बढ़ते हैं अवाम कि और जानते हैं इन मुद्दों पर उनकी राय मैं नीम में मेडी को तो लग रहा है कि दोनों पाइटिस बिसिकली पॉलडिक सी कर रहे हैं इस पे उपर पांट्री के नाम को उसी में यूज कर लेना पार्टी की जाय प्र जाल रही है तो एक तो इंडिए नाम बेनाल कोशना कुछ बेनेपिट हो सकदाए यही जानेगे कि क्या लगता है कि क्या लगता है कि क्या इंडिया रखाए करें चाहिया और इस नाम पर भी वावाल है और इस team पर भी वावाल है तो यही जानेंगे कि क्या लगता है कि क्या इंडिया रखने से क्या सच में इसका भारत देश का अपमान हो रहा है या फिर ये नाम इतनी बड़ी बात नहीं है जिसे बनाया जा रहा है तो इस ताइम पे आप देखोगे तो इंडिया में खासकर ऐसा बोला चाहरा है कि एक देश पक्ति की लहर चल रही है तो आइटिंग कॉंग्रेस भी उसी मोड में उसी लहर में बोल रहे हैं कि तैरने की कोशिश कर रही है बेसिकली तो वो नेम टागेटिंग यह चलती रहती अमिच्छा जी का भाशन भी देख रहा था तो उन्होंने भी कहा था कि इस कंपनी का दिवालिया निकल गया होता है उसको अपना नाम चेंज करना पड़ता है और यह किसमों से यूपीय का नाम यूज करेंगे क्योंकि इनके उपर काफी करुप्शन के चार्जिस औरेडी यूज कर रहें नईम का तो यह तो चलता रहेगा यह पॉलिटिक्स का पार्ट है रही बात उसकी तो बात यह है कि मुद्दों पर बात हो तो बेटर रहेगा ऑपोजिशन के लिए भी रहेगा कि मुद्दों की बात की जाए रादर देन कि सभी को एक साथ आने से बेटर है बड अगर आप मुद्दों पर बात नहीं करेंगे तो लोग की तरफ इस चेंज की बात करेंगे तो लोग नाचुली आपको सुनेंगे अगर requirement होगी तो naturally हम भी उसकी तरफ के लिए सोचेंगे लेकिन आपको लगते हैं कि सच में शायद BJP को हराना मुश्किल हो गया है कि सारी पार्टी एक अठी होकर एक alliance बना कर खड़ी हुई है वो तो मैं naturally है अब एक साथ सभी का ना जो एक दूसरों को क्रेटिसाइज करते हैं आज हो एक साथ हो रहे हैं कुछ तो वज़ा ही होगी अगर यह अगर एक साथ होए हैं तो अभी तक एक सब्सक्राइब कोशन है कि इनका लीडर कोन होगा अभी सवाल भी है कि आपको लगते हैं कि विपक्ष की एकता तो दिखाई दिए लेकिन ये एकता तब भी दिखाई देगी जब एक नाम उभर कर सामने आएगा क्यूंकि अभी तक सुनने महा रहा था कि मुम्ता बेनर जी और केजरिवाल आपको क्या लगते है कि क्या दो हजार चॉबिस में इंडिया बनााम भारत इस्की बिल्कुल रहेगी क्यूंकि जो अदर पार्टी मुद्ध नहीं है उनका पहली बाद पौइंट बाद परिवार बाद परिवार बाद अगर ये दस बंदे तो गंधी गंधी कर रहे हैं एक दो नितिश कुमार रहा है वाकी ममता जी है वह करते हैं कि हमारा भाड़ा भारी है बट ऐसी बात है नहीं तो वही है इनका इंडिया भी यूज करें गलत है तो उसको क्रिटिसाइज करें मनीपुर का मुद्दा लेकर बैठे हुए लोग सब सब्दस करें अडिया कोई तो को के दी विख इंडिया को एसे मॉद्यागत कर्या है तो न को अंत्रय वहीं गौ्शहें टीज आपको नहीं लगता है कि देश पर बैठा है, जो शायद सरकार चला रहा है, जिसके ओपर हमने जिम्मेधारी दी है, अगर वो इतने गंभीन मुद्दे पे नहीं कहेगा तो क्या आपको नहीं लगते कि कहीं ना कहीं सवाल उठने लाजमी है खीके सवाल उठने लाजमी है बड़ वो ग्राउंड वर्क पर काम कर रहे हैं एक वरी स्टॉंग उससे बोलेंगे जैसे बाकी बोल रहे हैं वो फैदा नहीं है तो ग्राउंड लैवल पर सिचुएशन समझेंगे संभालेंगे उसी साफ से एक्ट करेंगे बाकी वो कह रहे हैं कि सिचुएशन संभल गी है तो शायद संभल गी होगी अभी आपको क्या रहे हैं कि हमारे नोर्सिस्ट के बच्चे तो वो कह रहे हैं कि यह तो काफी टाइम से चल रहा है मेती का और कोकीज का यह तो चलता ही आ रहा है पहले भी हुई है मुद्धे सब कुछ चल रहा है बट एक नए तरीके से शायर यह कुछ करें देखो रिजॉल्व कर दे लेकिन अपको लगते हैं कि यह सही है इस वक्त यह तो बिल्कुल गलत है क्योंकि मुद्धों की बात क कि लुद्धा के नाम को उसी में घर लेना पार्टी की गलत है कि यह भाट्य को अपढ़ेंगे बेजुक्त देख का नाम नहीं तू कम यह तो गलत था इसके तो है यह तो है सितिक्ता हुई है में आपके नजरीह में हरा पाएंगे बीजेपी को या नहीं देखो एसे तो हम यहां बैठके क्या गेस्स करेंगे बट तफ है तफ तो है देखो बाकी देखेंगे वह उनका खुदी को स्ट्रेजी नीन होगी एक इदर को चलेगा किदर को चलेगा वापस में नहीं चल रहे वह बाएक पोस्टर भी तो दिखाई दे रहे हैं लेकिन वह जब नाम सामने आने की बारी आएगी तब यहीं विपक्षी एकता इकठी दिखाई देगा नहीं होगा अगर अभी हो भी जाएंगे बूटें डलवा लेंगे बाद में इनका इसीन रहेगा अज हम बात कर रहे हैं सर की इंडिया जो व राजनेताओं के पास और बहुत सारे मुद्धे हैं बजाए इसके कि वो इस एक नाम के ऊपर राजनीती करें अजी मेरे साब दिनाल जिमें इंडिया लाइन साए बेसिकली इंडिया दे लोक आपनों बतावा जिमें के जिनने में तर मांदेया बहुत एमोशन्स वाले ने इंडिया लगदाए के जिमें उननों अपना अपना पन लगे जनने पक्षी दाला है सारे अपने दुझा कि दा कि ए सारे इंडिया ए ताहां उननने बेसिकली उजड़ा इमोशन्स वाले नाम रख्या गया है बाकी जिमें में ऊथ है डिमेंड़ करेंगाना ना अजन्ड जेनी और अपने अपने अजन्डा दे वे चह हैल्थ नूद एजुकेशन नूद यहां डिफरेंट डिफरेंट सोशल वैलफेर स्कीम्स के में परमोट कर न है बेसिकली जेड़े वे अजिकल एजुकेटर पीपल ने जा एजुकेटर जी हूँ था उननों ते बेसिकली एहो देखके वोट करनी चाहिए दिया कि कोई भी अलाइंस हा कोई भी गौवर्मेंट हा हो हेल्थ एजुकेशन दे सोशल वेलफियर दिली की अपनिया स्कीम्स लेग आ रही है जी दिनाल ससाइटी दे वे चाप लिफ्ट मेंटो वे एक वदिया तरीके दिनाल इंडिया एजे सुपर पावर एजे ग्लोबल पावर उबर के आवे ना के इमोशनली एटैच हो के किसे इंडिया दिनाल नाम दिनाल जहां किसे वैसे दिनाल वोट की ति जावे वोट अजन्डाद मैनिफ़ेस्टो दे बेह्सते और इन जाही दिए है लेकिन आपको लगता है कि आपने बहुत अच्छी बात कही है कि लोगों को कहीं ना कहीं हार एक पार्टी एक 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 मैं तो अपने पर्सनल अप्डेक्टिव दे साव नाल बेस देते हो कहा सकता है कि उन्हानों स्कीम्स वेके बाट जिमें दी अपनी अजुकेशन रेटा जाओ लिट्रेसी रेटा पा कहा सकते हैं उती किते ना किते इंडिया नाम दे नाल विपक्षी दालनों कुछ ना कुछ बेनेफिट हो सकता है हो सकता है यह दे वेच कोई दो रहा है नहीं एक सवाल हो रहा है आपसे कि विपक्षी दल जिस तरह से कठे हुए 2014 में क्या आपको लगता है वो पीम मोदी को हरा पाने में सफल हो पाएं मैं बेसिकली किसे भी पार्टी देवे चमाल लो जहां पक्षी दाल लालो जहां एंडिया लालो जी अपनी को लेक पीम फेस हो वे ना कोई भी कैरिस्मेटिक लीडर हो वे उदे उत्ते बूटिंग बहुत डपेंड कर दिया कई पार्टी यह रीजन है कि जो पावर देवे यूपी ब्यार हो गया कि अधिया रिस्पेक्ट ना बोल देने सो इन देली इंडिया देली एक हो ड्रॉब है का कि इन्या लीडर ना देवेच इन्या पार्टिया दे गठ मंदन देवेच बाद वेच एक ते गौवर्मेंट चलानी हो जंदिया दूसरा केड़ा पीम क्योंकि लोग ते वोट राद पाद हैंगे चलो लाइंस पार्टनर देवेच बत लोग का नुए भी नहीं पता लगना ना कि साधा पीम कौन होएगा सी वोट की देली पा रहे हैं इना टाइम तक अपने को कोई स्ट्रॉंग फेस ज्यां स्ट्रॉंग लीडर नहीं अगा अपना ट्रस्ट वर्दी कि में के पार्टी कर सकते हैं क्योंकि एड़ दी एंड रिपर्जेंटेटी कोई वेगा इंडिया दा उधे पीम ही वेगा ना यह आपनो पहला पता आएगा कि हाड़ा पीम के मेंदा आटोमेटरी बहुत वोटा इंफ्लूएंस उन गी हैं उधे आपको लगते हैं विपक्षी गडबंधन आज तो एक है आज तो एक त्धा दिखाई दे लेकिन जर मीदवार की चयन की बारी आएगी जर 찍एंअ में फेस की बारी ऐगी उस दिन भी आपको लगता है विपक्षी एक ता इसी तरह एक साब दिखिए मैं 80% 80% एह सेम मनमौन सिंग गॉवर्मेंट वे ले यूपी अलाइन से उसी बड़ी प्रॉब्लम लेंदी सी बहुत हैं में जी एस टी में इन्दे बिल्स सी जी नहीं पास वो पाए रीजन एजी क्योंके कोई बी मुद्दा चुक दे जी विच्चु कहीं गेंदे सी के नही मजोर्टी दे कोश्क अड्वांटेज विया कोश्क ड्रॉब है को इन देने बट ए आज दे टाइम दे वे चलो एक ननू एंडिया गॉवर्मेंट नू टक कर दें देली कठे हो ये ने बट ए नहीं पता कि किनी सक्सेस्फूल रहेगी होते अग्ये देखांगे कि लोग की पे इदे ने किनानू पावर्च पे इदे ने किया गया ये लोग कांदिते डिपंड करता है ये भी नी पता हाँ अलाग लाग हो जाएंगे गॉवर्मेंट एक वार वोड्स पयाजान की पता सरकार चले भी ना चले एदे फ्यूचर इन फ्यूचर विकन डिसकस तो हम बनाम भारत जो की चर्चा का विशे है वाम की आवाज में आज हम बात कर रही है भारत बनाम इंडिया इंडिया आपको पता ही है कि वक्षी दलो का नाम है और जिस पर हम लोग सवाल पूच रहे हैं आज लोग अपनी राय दे रही है तो चलिए ब्रेक से पहले हमने बहु आज है दोजर चॉबिस में पीम मोधी को हराने के लिए क्या लगता आपको सबसे पहले इसकी नाम के बारे में चर्चा हुरे कि इस नाम को प्यूड करके उन्होंने शाहिद देश का अपमान किया है आपकी इस बार में क्या रहा है नहीं मुच ऐसा कुछ नहीं लगता कि इस नाम से कोई भी इंडिया की बेस्ति या ऐसा कुछ है इस जस लाइक नेम नाम चाहिए था लाइन को सिंस तरह से अभी एक आग सी उठी है सिर्फ नाम को लेकर बलकि असल मुद्दे बहुत सारे हैं मनिपूर और अडानी बहुत सारे मुद्दे हैं लेकिन सिर्फ एक न इसको लेकर कोट तक में याचिका चली गई है ऐसा क्यों वट आई बिलीव जो मुझे ऐसा लगता है कि अग्ड़ सेंट्रल गवर्मेंट इस ट्राइंग टू जो बड़ लोगों को अब लोगों का ध्यान ना बटकाना चाहते हैं तो फॉर्म देरा मैंनी रियल इसूस करी मुझे की बात करी जो की हमारा मने पर हो गया और भी बहुत सारे इंपोर्टें इशूस जो व्यूश आर भी इिग्नोड पद देरा सटीन इसूस जो अंसीन इसूस ड़ीजित वह बढ़ रहा है खमारा घूम और आप हमारा जो इंफलेशन है वह ओल्टाइम हाय ए और पुरे पिछले फिसकल यर प्लस दिस साल कर जो दो महिने हुए है उसका हाइस था इस चीज़ है तो गवर्मेंट इस ट्राइंग तू अवाइड इस कोशिंस और एक छोटे से कोश्च जो चोटा सा इसु लेके आगे आ जाते अभी फॉर एक्जमपल राहूल गांदी जी का वह था एक पहले तो वह इनका कैंसलेशन हुआ फिर वह रिवोक पर भी जॉइन करा और एक फ्लाइंग किस कर दिया और उस फ्लाइंग किस को लेकर उन्होंने एक नैशल इशू हमारा मनेपुर है मनेपुर के लोग है नैशल इशू देया पार्ट आफ इंडिया और इनको इनको एक फ्लाइंग किस से वह लेना देना है हमारी वह समर्ति राने जी वह मिनस्टर भी है चाल एंड वोमें वेल्फेर के और उन्होंने वहां पर जो वोमें के साथ हो रहा है वहां पर उन्होंने कुछ नहीं बोला एक फ्लाइंग किस क्या हुआ वह वह शीया से बिकम लेकिन जिस तरह से अभी विपक्षी गडबंधन एक हुआ है 2014 में पेमोधी को हराने के लिए आपको क्या लगता है आपकी राए में क्या सफल हो पाएगा विपक्षी गडबंधन इस पूरे उसमें इस चीज़ के लिए वाट आई बिलीव की इशूस बहुत सारे देश मे बहुत सारे इशूस में आपको कुछ गिनावी दी अगर ऑपोजिशन सारे इशूस को जनता तक पहुचा बाती है और जनता को कन्विंस कर सकती है कि दी जादा रियल इशूस और जो मीडिया चला रही वो इशूस नहीं अगर इस चीज में ऑपोजिशन सक्सेस्फुल होत विपक्ष इपफेश की अपनी कि अलग एंडिविजयलिटी ही हर एक पार्टी की वह धीरी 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 खतम हो गए क्योंकि वह सारे तो इकठे होगे अब वह लड़ सिरफ किसी एक के खिलाफ रहे है यह तो नेरेटिव चलाया जा रहा है कि एक खिलाफ है मोधी के वो सब अपने अपने स्टेट को रिपेसेंट करेंगी इस दिखाई देगी जब किसी एकता नाम आगे बढ़ कर आएगा पीम की सीट के लिए आपको लगते यहीं एकता दिखाई देगी अगर यह मुल्टिबल फेसिस पे चल सकती है हमने 2004 का यूपीय का आलाइस देखा था देवर कॉंग्रेस को बहुत कम सीटे थी देवर पार्टी जिन्हों ने मिलकर आलाइस करा तो करें में धडिया नाम की वही अभी जंक जा रही है बनाम भारत आपको लगते हैं यही जंक देखने को मिलेगी हुए बारात मतलब बाकि अच्पर आज की क्योंकि पाडिक्स के आज की डेट में जो है में मुद्धों से जैसे आप बतारे थे में में मुद्धों के ऊपर पर बात करती है नम की मकश्मीर का है उस पर सुनवाई करना बाकी अभीbasal का जो फेसला होगा इसानि को हूं रहा है, वहादा उ убभा करें इस न मुद्दो पर सुनिवहाई और उससं मुद्धों की है एक हमारा हुआ है, कोड़ जैसा भोलेगा हुआ है, वैसा हमको फॉलो करना पड़ेगा, कोड़ के मुद्धे पे हम कुछ नहीं बोल सकते, अगर उन कोड़ को लगेगा, हमारी जूडिश्री को लगेगा, कि इंडिया नाम से प्रॉब्लम हो रही है लोगों को, तो कोड़ व हम रखा, उसके बाद बहुत सारे BGP नेताओं ने अपने टुटर हैंडल से, इंडिया हटाकर भारत कर दिया, इस पर आपका क्या कहना है, यह तो मैम वो अपनी नेशनल्टी और उस पे सब खेलते हैं, तो फिर हम ज़्यादा वो है कि पड़े लिखे हमको पता चल जाता ह क्यों आइंडिया प्राब्लम अब इंडिया उननने ऐसा प्रोजेक्ट कर दिया कि खोएंडिया बाकी इंडिया नहीं है, तो सभी भारतिया जन्ता पांटी, नाम है इनधिया, तो मैं यह को नही हों अगर यह कि आहीं है, तो यह तो बहुत ही अब कैसे बोलूं कि मांसिकत अगर छोटी मान सिकता वाली बात हो जाएगी हाँ निखली स्थर की राजनीती मुझे लगता ही हो लिए आपको क्या लगता है वे पक्षी एक ता जो गडबंधन एक अठा होकर आया है क्या आपको लगते हैं दो हज़ार चौबिस में यह बीजीपी के खिलाफ एक जोर तो खड़ा हो पाएगा देखो मैं अभी तो अलाइंस बना है अब जैसे आपने बोला जब कोई एक नाम आगे आता है तो उस पर भी डिपेंड रहेगा किसका नाम पीम के लिए आता है कौन-कौन उस टाइम साथ रहते हैं कौन-कौन अलग हो जाते हैं बाकी अभी तक तो हम भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कोई ऐसा फेस आए आगे चाहे वो राहुल गांदी हो चाहे कोई और हो लेकिन फेस पे तो एक प्याना बढ़ेगा क्योंकि पीम के फेस पे ही सारा इलेक्शन देखा जाता है फेस तो बहुत ज्यादा मैटर करता है बाकी कॉंपिडिशन दे पाता है हरा पाता है वो बात की बात है कि जब फेस आता है फिर इकठे रहते हैं कि लग लग हो जाते हैं क्योंकि कई अच्छे भी होंगे कई चीजों के मेरिट भी होते हैं कई नराज भी होंगे कई खुश भी होंगे अब वो तो उसी टाइम बता चलेगा कि क्या होता आपको लगते हैं बीजीपी भी दाओ खेल सकती है पीए मोधी के लावा शायद कोई और फेस होगा मैं दाओ खेलना होता मुझे लगता है तो अभी तक किसी ना किसी को प्रोजेक्ट आगे करके अभी उसकी ब्रेंड ब्रेंड बिनाना उसको शुरू कर दिया होता वीजेपी ने जैसा उस समय मोधी जी को किया था क्योंकि एक वेव चली थी मोधी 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 तो बच्चा ब लग रहा है कि मोधी के नाम पर ही एलेक्शन दुबारा बीजेपी लड़ेगी है लेकिन इससे पहले जो मुद्दे और जो नाम पर विवाद चल रहा है वो कितनी देर तक और रहेगा यह तो देखना बाकी है और क्या इस नाम पर कोई कारवाई हो पाएगी वो भी देखन बाकी है कि क्या ये गडबंधन जो है क्या ये इलेक्शन तक ऐसे ही कायम रहेगा ये पी-एम फेज का जब चैन किया जाएगा क्या तब भी ये एक तहमें ऐसी दिखाए देगी या फिर ये विपक्षी गडबंधन उस समय अलग-अलग हो जाएगा तो इस मुद्दे पर बहुत से लोगों की अपनी राय थी, सभी लोगों ने अपनी राय बताई और सबकी अलग अलग राय थी, लेकिन इस पर समझ तो हम तभी पाएंगे जब 2014 के चुनाव आएंगे, क्योंकि तभी पता चल पाएगा कि विपक्षी गडबंधन अपने मनसूबों में कितना सफल तो फिलाल आज के लिए मुझे दीजे इजासत अकलिबार एक रहे मुद्दे के साथ हम लोग फिर हाजिर होंगे, आप हमें अपना फीडबैक info.justbroadcasting.com पर मेल भेज कर देना ना भूले, नमस्कार